बात करेंगे देश और दुनिया के कई ताजा और बड़ी ख़बरों की दोस्तों पहली बड़ी ख़बर मा आपको जानते हैं दिल्ली के अंदर किसान अंदोलन चल रहा है उसी को लेकर कुछ बेगना किसानों की यानि के 33 किसानों की मोते हो चुकी है महीं कोंग्रेस ने प्याम मोधी पर साधा है निसाना दोस्तों बदाएंगे इस कबर को विस्तार थे वहीं आपको बदादे किसान अंदोलन दिल्ली के अंदर तेजी पकड़ रहा है 26 दिन भी अंसन की सुरुवात देखने को मिरी है महीं आपको बदादे 31 दिसंबर तक बहार से आने वाली फ्लाइड बंद हो चीकी है उस सरकार ने आज राज से रोक लगा दिये दोस्तों इसी को लेकर नई बीमारी का लड़ सामने आया है दोस्तों बदाएंगे इस कबर को विस्तार थे महीं आपको बदादे भाजपा के वरिष्ट नेता के निदन पर पार्टी में सोक की लेहर दोड़ गई है महीं सेम सिवराज ने सोक जताया है दोस्तों बताएंगे सभी खबरों को विस्तार से लेकिन आप गोधी मीडिया का व्रोध करते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर पास में लेगे बेल आइकन को भी दवा लीजिए ताकि देश बर से सभी बड़ी खबर आपके बस सबसे पहले पोचे दोस्तों पहली बड़ी खबर में आपको उदा दे अब तक 33 किसानों की मोते हो चुकी हैं महीं कॉंग्रेस ने प्याम मोधी पर निसाना साधा है केंदर के ने किरसी कानून के खिलाफ किसानों का वरोध प्रदरसन 26 वे दिन भी जा रही है महीं किसान आंदुलन पर प्रदान मंतरी निरेंदर मोधी के मोन पर कॉंग्रेस ने सवाल उड़ाया और पूछा कि उन्हें 33 कारियों की मोत पर अब तक कोई सोक प्रकट क्यों नहीं किया है मैं कॉंग्रेस ने दारहुल गांदी ने आंदुलन के दोरान जान गमाने वाले किसानों को नमन करते हुए कहा कि किसानों का एक संगर्च और बलीदान अविससे रंग लाएगा उन्होंने ट्वीट में लिखा किसानों का संगर्च और बलीदान अब इससे एक दिन रंग जरूर लाएगा और किसान भाईयों बैनों को नमन और स्रदानजली कॉंग्रेस प्रिवक्ता समा मुहम्मन ने समाधाताओ से कहा कि अंदोलन के दोरान 33 किसानों अपने अपनी जान गवा दी और आन्दोलन दयarten किसान संगर्णों के अलावा कॉंग्रेस में रभीवार को्स्रत्धानजली दिवस मनाया जारा है और दोस्तों उन्होंने सवाल किया कि लेकिन हमारे प्रदान मंत्री चुप किया है और स्री अमिसा जी भी चुप किया है और योगी अधितेनाद भी चुप है लेकिन हमारे गिरहमंत्रिएम इस्सा के पास उनसे मिले का वक्त भी नहीं है परपच्च मंगाल जाने के लिए उनके दोरे के लिए वक्त है उन्हेंने काया कि सरकार की पूरी नश्रता और प्रधर सिता रही है क्योंकि लाखों की संख्या में किसान न्याय का इंतिजार कर रहे हैं वही कॉंग्रेज प्रवक्ता ने आरोप लगाया कि प्रदान मंतरी के पास दार्मिक इस्तिलों पर जाने के लिए वक्त है लेकिन किसानों की मोत पर सोग परकट करने के लिए उन्हें वक्त नहीं है उन्हें ने कहाँ प्रदानमंत्री किसानों गूती कहा है मैं प्रदानमंत्री से अनुरोत करता हूँ कि वहाँ जाए और उनसे मिले उन्हें इस किसानों को नियाय देना चाहिए और इन काले कानूनों को वापस ले लेना चाहिए और किसान विपक्सी दलो और अन्य हितादिकारियों के साथ परदर दसी कर लेना चाहिए और जो काले कानून निकाले हैं उन्हें रद कर देना चाहिए वहीं 200 गोर तलेब के हाजारों की संठ्या में किसान आंधोलन में लगी हरियाना और प्रदेश की सिमाउ पर करीब 4 हथे से डेरा डाले हुए है और उनमें से ज्यादा तर पंजाब और हरियाना मेंसे है और आंधोलन रत्बी किसान केंद्र सरकार दुवारा लाए गए तीन किर्शी कानुनों को वाफस लेने की मांग कर रहे हैं। दोस्तों ही हात्रेस केस को लेकर भी उठाए गए हैं सबाल। कोंग्रेस प्रवक्ता ने उत्रप्रदेश के हाथ रह जिने में 19 वर्ष यह कि उविती से कतित सामुईग बलतकार वे उनकी मोत के मामले में राज्य की योग आदितनाथ बाच्पा सरकार पर संगड़ा करने वाले मामलों को दबाने का आवरोप लगाया है। उनने काया है कि CBI से अपने पात्रों में कहा कि उविती से सामुईग बलतकार हुआ था और इसकी अत्याग की गई है। महीं कौने सनेता का कहना है कि इसके बावजूद प्रदान मंत्री रेनेद्र मोदी और अमिस्सा अधितनाथ इस विशा पर खामोज भी रहे थे। दोस्तों महीं दूसरी बड़ी खबर मापको दाजी 31 दिसंबर तक बाढ़ से आने वाली फ्लाइट बंद कर दी गई है। सरकार ने आज राज से बड़ी रोक लगाई है। दोस्तों इसी को लेकर नई बीमारी का अलर्ट जारी किया गया है। कोरणवाइरस के नई स्ट्रेंड मिलने की वजह से चारो तरफ हालो कंप मच गया है। जिसकी वजह से कई यूरूपयों दिसों ने ब्रेटेन से आने जाने वाली मांसी की प्लेनों को रद कर दिया है। ऐसे में 12 सरकार ने अब ब्रेटेन से आने वाली सभी फिलाइट पर 31 दिसंबर तक प्रतिबंद लगा दिये गए हैं जिसके चलते इन फिलाइट पर बेन का समय आज रात 12 बजे से सुरू होगा और तब तक के लिए आने वाली फिलाइट हर पैसिंजर के लिए आटियार के ल ब्रेटेन में भारत आने वाली सभी उड़ानों को निनम्बित कर दिया जाएगा जिसके चलते यह निनम्मन आज रात 12 बजे से सुरू कर दिया जाएगा फिलाल उससे पहले आने वाले लोगों के लिए आर्टी पीसियार टेस्ट को जरूर कर देना चाहिए दोस्तों वही तीसरी बड़ी खबर में आपको दादे भाजपा के वरिष नेता के निधन से पार्टी में सोक की लहर दोड़ गई है सियाम सिवराज सिंग ने सोक जताया है बपाल विकास प्रादी के पूरु अध्यक्स ओम यादव का रविवार को निधन हो गया है इनके निधन पे पा से पार्टी के वरिष नेताओं ने दुख जताया है और और परिवार के प्रती सोग सबेदा व्यक्त की है वहीं बोपाल विकास प्रादीकर्ण के प्रुमुख अध्यक्स ओम यादव के निधन पर सियाम सिवराज सिंग चोहान ने दुख व्यक्त करते हुए कहा कि कि आत्मा की सांति हो औरन के सोक परियत परीजन और याय दुख सैन करने की छमता देने की प्रात्ना करें